यूक्रेन-रूस की जंग के बीच अमेरिका के सांसद ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की हत्या की वकालत की है। अब इस पर रूस की सख्त प्रतिक्रिया आई है। बता दें कि अमेरिका के सीनेटर Lindsey Graham ने कहा था कि रूस में से ही किसी को पुतिन की हत्या कर देनी चाहिए, तभी यह युद्ध रुकेगा। Lindsey Graham ने एक टीवी इंटरव्यू में कहा था कि पुतिन की हत्या के लिए रूस में किसी को सामने आना होगा, इस जंग को तभी खत्म किया जा सकता है। Lindsey Graham ने ब्रूटस और कर्नल स्टोफनबर्ग का भी जिक्र किया। ब्रूटस ने ही जूलियस सीजर यानी कि रोमन जनरल की हत्या की थी। वहीं कर्नल स्टोफनबर्ग ने बीस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को एडोल्फ हिटलर की हत्या की कोशिश की थी। सांसद ने आगे कहा कि अगर आप अपनी बची जिंदगी को अंधेरे में नहीं देखना चाहते हैं और घोर गरीबी से खुद को दूर रखना चाहते हैं तो किसी न किसी को यह कदम उठाना होगा। सीनेटर Lindsey Graham के बयान पर रूस की प्रतिक्रिया भी आई है। रूसी दूतावास की तरफ से कहा गया है कि Lindsey Graham की पुतिन की कत्ल करने की बात अपराध है। अमेरिका में मौजूद रूसी राजदूत एंटोनी एंटोनोव ने कहा कि यूएस को इस पर आधिकारिक सफाई देनी चाहिए। आपको पता होगा कि यूक्रेन के साथ रूस की जंग शुरू होने के बाद से ही रूस पर प्रतिबंध लगने का दौर शुरू हो चुका है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने युद्ध में अपनी सेना तो नहीं भेजी, लेकिन रूस पर तमाम तरह के प्रतिबंध लगाए गए हैं। राष्ट्रपति बाइडेन ने रूस के लिए अमेरिका का एयर स्पेस भी बंद कर दिया है। हालांकि अमेरिका ने रूस को एक ऑफर भी दिया है। गौरतलब है कि अमेरिका ने कहा है कि अगर रूसी सेना यूक्रेन में जारी युद्ध को समाप्त कर देती है तो उन पर लगे प्रतिबंधों को हटाया जा सकता है, लेकिन स्पष्ट कहा गया है कि यूक्रेन पर जारी सैन्य कार्रवाई को रोकना पड़ेगा। अभी तक रूस की तरफ से इस प्रस्ताव पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई है।
सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।